नमस्कार दोस्तों मैं तरिनाथ आप देख रहे हैं Online Entrepreneur YouTube चैनल दोस्तों आप सभी को फिर से बहुत-बहुत स्वागत करता हूं हमारे इस नए वीडियो में दोस्तों आज का यह वीडियो उन सभी Creators के लिए है जो लोग YouTube के लिए वीडियो बनाते हैं यह Instagram Reels TikTok जिसके लिए आप वीडियो क्रेट करते हैं तो उसके लिए आपको Camera यह Mobile से Recording करना पड़ता होगा तो सबसे जरूरी उसके लिए ट्राइपोड जरूरत पड़ता होगा आपको तो जी हां दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं अच्छा नहीं मिलेगा तो दोस्तों यहां पर आपको डिजिटेक 550LW के लिए बस 15 रुपे इंवेस्ट करना होगा जिसे कि आप एक अच्छा ट्राइपोड ले सकेंगे अपने वीडियो क्रेट करने के लिए तो दोस्तों यहां पर डिजिटेक का DTR 550LW का मैं अनबॉक्सिंग करूँगा मेरे पास आज यह आ चुका है मैं आपको बताऊंगा इसमें क्या-क्या फीचर्स देखने को मिलेंगे कैसे यह अलग ट्राइपोड से अलग है और दोस्तों यहां पर मैं आपको पता दूँ कि यह आपको Amazon के website से मिल जाएगा जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा जो दोस्तों बिना टाइम विस्ट किये चलते हैं इसके अनबॉक्सिंग के और और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ज्यादर जादर वीडियो पाने के लिए साइड में बेल आकन को ज़रूर प्रेस करें जो दोस्तों यहां में अमाजोन के तरफ से यह पैकेजिंग कुछ इस प्रकार का मिला है जहां उपर आपको प्लास्टिक रैपिंग नजर आएगा पूरी तरह से प्लास्टिक में यह रैप्ड है जिसे आपको फाड के निकालना है उसके बाद आपको मिल जाता है डिजिटेक का लाइट ट्राइपोड DTR 550LW का ओरिजनल पैकेजिंग उपर ट्राइपोड का इमेज कुछ इस तरह से देखने को मलता है साइड में यहां पर कुछ स्पेसिफिकेशन डिस्प्ले किये गए हैं जैसे कि मैक्सिमम लोड 5 kg मैक्सिमम हाइट 5.57 फीट फोल्डेड हाइट 615 mm और नीच साने से पर्चेस कर पाएंगे तो दोस्तों यहां पर साइड में आपको बहुत सारे फीचर लिखे गए हैं तो उस फीचर को मैं आगे के वीडियो में बताने वाला हूँ उसके बाद इस पैकेट को ओपन करें तो यहां पर आपको फिर से एक प्लास्टिक रैपिंग और उसके अंदर मिल जाता है एक ब्लाक कलर का ट्राइपोड कैरी बैग उपर के तरफ एक चेन दिया गया है इसे ओपन करने के लिए और साइड में एक स्ट्राप जिससे आप कंदे में कैरी कर पाएंगे उपर चेन के मदद से आप इसे ओपन कर लेंगे और यह रहा आपका में प्रड़क्ट जो की DTR 550 LW ट्राइपोड है डिजिटेक के तरफ से कुछ इस तरह से आपको देखने को मल जाता है यहां आपको एक बैग और एक ट्राइपोड और एक बॉल हेड देखने को मल जाएगा क्वालिटी के बारे में बात करें तो यहां दोस्तों आता है अलुमूनियम से बना पोटेबल लाइट वेट 1200 ग्राम का यह ट्राइपोड आपको मिल जाएगा जहां पर यह ट्राइपोड मैक्सिमम 5 kg तक का कैमरा वेट लोड ले सकता है और इसके फोल्डेबल हाइट के बारे में बात करें तो 615 mm देखने को मिलेगा और मैक्सिमम हाइट आपको 5.57 फिट देखने को मिल जाता है यहां पर इस ब्लाक कलर के ट्राइपोड के ऊपर वाइट कलर में डिजिटेक का ब्रैंडिंग और मॉडल नेम प्रिंट नजरा जाएगा जहां पर आपको मिलता है साइड में एक हैंडल जिसके मदद से आप आसानी से कैरी कर सकते हैं यहां पर आप विट कैमरा इसे एक जगह से दूसरे जगह पर मॉव्मेंट कर सकते हैं इस हैंडल के मदद से यहां पर आप इस ट्राइपोड के तीनों लेक्स को कुछ इस तरह से स्प्रेड कर लें और नीचे आपको एक रिंग लॉक मिल जाएगा जिस रिंग को आप रोटेट करके इसे लॉक कर पाएंगे उसके बाद आपको यहां पर तीनों लेक्स में मिलता है फ्लिप अप लॉक्स जिसके मदद से आप इसका हाइड को आडजस्ट कर सकते हैं और नीचे मिलता है रबर का फिट जिससे आप कोई भी सर्फिस पर इसे आसानी से रख सकते हैं जैसे कि यहां पर फ्लिप अप लॉक्स दिया गया है इस लेक्स में आपको दो सेक्षन में दो लॉक्स मिल जाएंगे जिससे आप कुछ इस तरह से एक्स्टेंड कर सकते हैं इस ट्राइपोड के ऊपर आपको मलता है कैमरा माउंट पैनल जिसको आप कुछ इस परकार से बाहर निकालेंगे आपको दिया गया है एक lock system जिस lock को आप unlock करके इस panel को बाहर निकालेंगे जैसे कि आप जानते हैं हर camera के नीचे आपको tripod circuit देखने को मिल जाता है कुछ इस तरह से camera को इस panel के साथ attach कर लेंगे और tight कर लेंगे और panel को tripod के उपर आप फिर से mount करके lock कर लें head जैसे कि ये bubble आपको center में दिखा तो आप यहां से detect कर पाएंगे एक horizontal position जिसके मदद से आप horizontal photography, videography के वगद वहाँ पर कोई भी surface हो आप इसके मदद से recognize करके adjust कर पाएंगे उसके बाद दोस्तों जैसे कि आपको यहां पर इस tripod में उपर के तरफ three way head adjustable pan मिल जाता है so उन तीनों positions को देखते हैं जैसे कि सबसे पहले आपको right side में एक lock मिल जाता है जिसे आप rotate करके unlock करें unlock करने पर आपको full panoramic यानि 360 sort ले पाएंगे तो यहां पर कुछ इस तरह से handle पकड़ के आप 360 degree इसे rotate कर पाएंगे और आप support में आपको एक handle मिल जाता है जिस handle को आप lose और tight कर सकते हैं lose करने पर आप इसे उपर और नीचे movement कर सकते हैं कुछ इस तरह से आप camera को उपर लगाने की बाद इस handle को lose करके आप अगर up and down करेंगे तो यह कुछ इस तरह से movement करेगा और आप आसानी से इसे shots ले सकते हैं next यहाँ पर third number position को देखें तो आपको यहाँ पर side में उपर के तरफ एक knock मल जाता है जिसको आप lose करेंगे तो यहाँ पर आप camera orientation को change कर सकते हैं landscape mode से portrait mode पर जिससे आप आसानी होगी आपको एक portrait shots लेने के लिए दोस्तों आपको इस tripod को इसके maximum size पर extend करने के लिए दिया गया है एक screw lock जिसे आपको lose करना होगा उसके बाद side में कुछ इस तरह से rotate करके आपको इसको ऊपर extend कर देना होगा धिरे धिरे आप rotate करते जाएंगे और यह ऊपर की तरफ extend होते जाएगा कुछ इस तरह से आपको देखने को मिल जाता है दोस्तों इस tripod में each leg में दो sections मिलेंगे जहाँ पर flip up blocks को unlock करके तीनो legs को extend करने पर आपको यह कुछ इस तरह से देखने को मिल जाता है यहाँ पर मैं आपको इस tripod का full unfolded extended size size so कर रहा हूँ जिससे आपको यह अंदाजा लग जाएगा कि box में जो लिखा गया था इसका maximum size 5.57 feet का तो यहाँ पर कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेगा इसे पूरी तरह से extend करने के बाद आपको इसका height कुछ इस तरह से मिल जाता है अब बात करें डीटेक DTR 550 LW का compatibility की तो यह compatible है with video cameras digital cameras, still cameras, gopro devices, smartphone adapters and scopes दोस्तों वहीं अगर आप इस tripod में smartphone को mount करके shooting करना चाते हैं तो आपको यहाँ पर अलग से एक monopod holder clip purchase करना होगा जो कि Amazon पर आसानी से मिल जाएगा दोस्तों उमीद करता हूँ आपको यह video अच्छा लगा होगा एक like करना मत भूलें और अपने friends के साथ इस tripod unboxing का video को जादे जादे शेयर करें और हमारे चैनल को subscribe करें और side में bell icon कर ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको मिलते रहे ऐसी नएने update सबसे पहले झादे पार होगा